हेलो स्टूडेंट्स, Empirical Institute की सामान्य ज्ञान श्रृंखला में यह है भारत में बड़े, छोटे और ऊंचे आदि के डेटा का पार्ट दो। यदि अभी तक आपने इसके पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक पे क्लिक करके सबसे पहले वे देख लीजिएगा। चलिए इस पार्ट दो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है? इसका सही आंसर है गंगा। गंगा भारत की सबसे लंबी नदी है जिसकी लंबाई 2525 किलोमीटर है। आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है, भारत में सबसे बड़ा अजायब घर कौन सा है? अजायब घर का मतलब होता है संग्रहालय। इसका सही आंसर है कोलकाता अजायब घर। कोलकाता में स्थित अजायब घर यानी संग्रहालय, कोलकाता संग्रहालय भारत का सबसे बड़ा संग्रहालय है। आगे बढ़ते हैं, भारत में सबसे बड़ा गुंबज कौन सा है? तो इसका सही आंसर है गोल गुंबज बीजापुर। गोल गुंबज बीजापुर जो है वह कर्नाटक में स्थित है। इसके निर्माता कौन थे? ये लिंक्ड क्वेश्चन है। इसके निर्माता कौन है? इसका आंसर है मोहम्मद अली शाह। पिछले वीडियो में भी मैंने कुछ अतिरिक्त जानकारियां दी थी, तो इस प्रकार से ये लाल अक्षरों में लिखे हुए इसके आंसर हैं और ये नीले अक्षरों में लिखे हुए ये अतिरिक्त जानकारियां हैं जिस पर क्वेश्चन बन सकते हैं। मोहम्मद अली शाह जो थे, जो इसके निर्माता थे, वे आदिल शाह वंश से थे। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट समझते हैं। अगला पॉइंट है, भारत में सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है? इसका सही आंसर है गोरखपुर रेलवे प्लेटफॉर्म, उत्तर प्रदेश। इसकी लंबाई एक दशमलव तीन किलोमीटर है और यह उत्तर पूर्व रेलवे जोन में आता है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है, भारत का सबसे विशाल स्टेडियम कौन सा है? तो इसका सही आंसर है युवा भारती स्टेडियम, या जिसे सॉल्ट लेक भी कहा जाता है, यह कोलकाता में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट समझते हैं। अगला पॉइंट है, भारत में सबसे अधिक आबादी वाला शहर कौन सा है? इसका सही आंसर है मुंबई। मुंबई महाराष्ट्र भारत का सबसे अधिक आबादी वाला शहर है, जिसका अन्य नाम भारत की आर्थिक राजधानी भी है। इसे भारत की आर्थिक राजधानी के तौर पे जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है, भारत में सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है? इसका सही आंसर है डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी तक। डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी तक का रेल मार्ग भारत का सबसे लंबा रेल मार्ग है और इस पर चलने वाली विवेक एक्सप्रेस जो है यह इस लंबाई को तय करने वाली ट्रेन है। यह ट्रेन कुल आठ राज्यों से होकर के गुजरती है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट समझते हैं। अगला पॉइंट है, भारत में सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? तो इसका सही आंसर है मुंबई बंदरगाह। मुंबई बंदरगाह भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह है, जिसका आधिकारिक नाम याद रखिएगा, इसका आधिकारिक नाम फ्रंट बे है। ये वो कुछ अतिरिक्त जानकारियां हैं जो आपको बहुत मुश्किल से ही कहीं पर मिलेंगी, जो मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ। याद रखिएगा, भारत में होने वाले कुल व्यापार का 20 प्रतिशत व्यापार जो है वो इस बंदरगाह से होता है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? इसका सही आंसर है नेशनल हाईवे 44। नेशनल हाईवे 44 भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग यानी नेशनल हाईवे है। यह श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ता है और इसे नॉर्थ साउथ कॉरिडोर भी कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट समझते हैं। अगला पॉइंट है भारत का सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है, यानी कौन से राज्य में समुद्र तटरेखा सबसे लंबी है? इसका सही आंसर है गुजरात। गुजरात राज्य की समुद्री तटरेखा सबसे लंबी है, जिसकी लंबाई 1214 किलोमीटर है। और याद रखिएगा, भारत की कुल जमीनी तटरेखा का 23 प्रतिशत ये होती है, यानी यह 12014 जो है ये कुल जमीनी तटरेखा का 23 प्रतिशत है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है खारे पानी की सबसे बड़ी तटीय झील भारत में कौन सी है? तो इसका सही आंसर है चिल्का झील। चिल्का झील ओडिशा राज्य में स्थित है और इसे लेगून झील भी कहा जाता है। याद रखिएगा, जो खारे पानी की झीलें होती हैं उन्हें लेगून झील कहा जाता है। इस प्रकार से ये क्वेश्चन इस प्रकार से भी आ सकता है कि भारत की सबसे बड़ी लेगून झील कौन सी है, तो वह है चिल्का झील। यह विश्व की दूसरी सबसे बड़ी लेगून झील है, यानी विश्व में बात करें तो चिल्का झील विश्व में दूसरे स्थान पर आती है लेगून झीलों में। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट समझते हैं। अगला पॉइंट है भारत की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? तो इसका सही आंसर है यमुना। यमुना नदी भारत की सबसे लंबी सहायक नदी है, जो कि गंगा की सहायक नदी है। इसका अन्य नाम कालिंदी है। कालिंदी नाम इसलिए है क्योंकि यह कालिंदी पर्वत से निकलती है, इस वजह से इसे कालिंदी भी कहा जाता है। और यह प्रयाग में गंगा से आकर के मिलती है। याद रखिएगा, प्रयाग में गंगा से आकर यह मिलती है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? दक्षिण, याद रखिएगा मैंने मैंने कहा है दक्षिण भारत, भारत नहीं दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो इसका आंसर है गोदावरी। गोदावरी नदी दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है। इसका अन्य नाम गौतमी नदी है या फिर बृहद गंगा भी इसे कहते हैं। इसकी उत्पत्ति कहाँ से होती है, यानी यह नदी कहाँ से, इसका ओरिजिन है, तो यह त्रयंबक घाटी से निकलती है जो कि नासिक महाराष्ट्र में स्थित है। तो याद रखिएगा, नासिक महाराष्ट्र के त्रयंबक घाटी से गोदावरी नदी निकलती है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? इसका सही आंसर है हीराकुंड बांध। हीराकुंड बांध भारत का सबसे लंबा बांध है। यह ओडिशा राज्य में स्थित है और यह महानदी पर बना हुआ है। याद रखिएगा, महानदी पर बना हुआ है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट पढ़ते हैं। अगला पॉइंट है भारत का सर्वोच्च शौर्य सम्मान कौन सा है? भारत का सर्वोच्च शौर्य सम्मान परमवीर चक्र है। याद रखिएगा, परमवीर चक्र भारत का सबसे सर्वोच्च शौर्य सम्मान है। इसकी शुरुआत कब हुई थी, ये क्वेश्चन आ सकता है, तो इसका आंसर है 26 जनवरी 1950 को इसकी शुरुआत हुई थी। इस मेडल को किसने डिजाइन किया था? तो उनका नाम है सावित्रीबाई। सावित्रीबाई ने इस मेडल को डिजाइन किया था। आगे बढ़ते हैं, विजेता अब तक की यदि हम बात करें तो 21 भारतीय सैनिकों को यह पुरस्कार दिया जा चुका है। याद रखिएगा, 21 भारतीयों को परमवीर चक्र अभी तक दिया जा चुका है। अब मैं यहाँ पर तुल्यता बता देता हूँ, जो आपको रीजनिंग में भी काम आ सकता है। मैं आपको बताऊंगा कैसे। यहाँ पर ध्यान से समझिए, इन दो पॉइंट्स में मैंने लिखा है अमेरिका के सम्मान पदक, यानी भारत में जिस प्रकार से परमवीर चक्र है उसी प्रकार से अमेरिका का सर्वोच्च शौर्य सम्मान सम्मान पदक कहलाता है। इसी प्रकार से यूके में विक्टोरिया क्रॉस जो है, जिस प्रकार से भारत में परमवीर चक्र है उसी प्रकार से यूके यूनाइटेड किंगडम में विक्टोरिया क्रॉस माना जाता है। तो सादृश्यता यानी एनालॉजिकल क्वेश्चन जो रीजनिंग में आते हैं उसमें ये पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा स्थान, यहाँ पर मैंने और कुछ पदकों को इसी में इंक्लूड किया है। भारत का सर्वोच्च शौर्य सम्मान परमवीर चक्र है। इसके बाद में दूसरे स्थान पर आता है महावीर चक्र, यानी परमवीर चक्र के बाद दूसरा स्थान रखता है महावीर चक्र। इसके बाद में तीसरा स्थान रखता है वीर चक्र और इसके बाद में अशोक चक्र। ध्यान से समझिएगा, परमवीर चक्र, महावीर चक्र और वीर चक्र, यह पदक जो है 1950 में इनकी स्थापना की गई थी, जबकि अशोक चक्र उन्नीस सौ बावन में शुरू किया गया था। इस प्रकार से यह था भारत में बड़े छोटे आदि के डेटा का पार्ट दो। यदि यह वीडियो आपको यूजफुल लगा है तो अपने एक्सपीरियंसेस को कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू.